नमस्कार दोस्तों मैं गोपी जखवर्ती एक बार फिर आपके सामने एक वेहदी सानदा ट्रिक के साथ आया हूँ और यह ट्रिक नम्मर शिक्स है इस ट्रिक को जानने के बाद यह इस ट्रिक के जो वहती बहुत भी बड़ी प्राउलम होती है वह content है 소개 से संबाद देट रिक है और जो कोश्चन आते हैं X प्लस वन अपोन X एक कोल कुछ दिया रहता है वैल्यू और कुछ भी घात में X की पावर फ्वर बन अपॉन X की पावर फॉर यह वन अपॉन X की पावर निन नहीं यह इस तरीगे से पाउस से के अंदर देंगे आपकी केल्कुलेशन अच्छी है तो और आपके कल्कुलेशन कितने भी खराब हो आप उनके कि आंसा 10 सेकंड के अंदर तो दे ही सकते हैं आप चाहे मैं इसकी बेसिक बातों का बस ही ग्यान रखते हूं तो ट्रिक पर आते हैं सीधे अब ट्रिक है किस टाइब की देखिए कोश्चन कैसे पूश्टे पर देख लेते हैं कि कोश्चन आता है यदि X प्लस 1 अपॉन X X प्लस 1 अपॉन X एक्वल 2 अपॉन X की पावर 15 का मान क्या होगा यहां पावर और भी आंगे पीछे हो सकती है टीन डिजिट का नम्मर हो हो सकता है यहाँ पर दो डिजिट का नम्मर हो, कुछ भी और ले लेते हैं जैसे मान लिजे मैंने अंगला यहाँ पर ले लिए X की पावर 99 प्लस बना पॉन X की पावर एक सो 99 इस तरीक इस कुछ भी पावर कुछ भी हो, कितनी बड़ी पावर क्यों न हो कितनी बड़ी घात क्यों न हो X की पावर 2 प्लस बना पॉन X की पावर 2 X की पावर 3 प्लस बना पॉन X की पावर 3 या X की पावर 9 कुछ भी कर सकते हैं इस तरीके से कोई भी घात हो जो भी घात हो, हमें उससे मतलब नहीं, यहां पावर्स से मतलब नहीं है, देखिए ट्रिक है तो conditional बातें जरूर होगी, और condition उसमें क्या होगी, यहां condition है, यहां condition नहीं है, यहां powers जो है, एक्सकी वो कुछ भी हो सकती है, लेकिन condition यहां पे है, अब यहां condition क्या है, तो नहीं हमेशा X plus 1 upon X के बराबर कितना 2 दो आना चाहिए उन सवालों के लिए कि वगं किन सवालों के लिए है जब इनके क्ल में क्या हो दो हो और यहां कुछ भी पूछ रहे हमें कोई दिक्कत नहीं होगी बस ध्याने रखना कि यहां कितना होना चाहिए यहाँ पे x plus 1 upon x के बरावर 2 होना चाहिए वो भी x plus 1 upon x के बरावर 2 होना चाहिए और जब ऐसा हमें मिल जाए तो trick कुछ भी नहीं है trick तो बहुत ही आसान है क्या है देखिए यहाँ 2 को आएगा x की मैं ऐसी कौन सी value यहाँ पुट कर दूँ कि 2 मिल जाए x की मैं यहाँ कौन सी value पुट करूँ कि हमें क्या मिल जाए हल करने में 2 तो यदि मैं x बरावर 1 रख दूँ यहाँ पे देखिए 1 plus 1 upon 1 और 1 plus 1 upon 1 मतलब 2 आगया 2 तो यदि मैं यहाँ पे x की value 1 पुट कर दूँ तो हमें 2 प्राप्त हो जाता है बस solve कुछ भी पूछे यहाँ पे हो गया मतलब यहाँ हमें क्या पुट करना होता है हमेशा जब भी ऐसा दिया हो जब भी ऐसा दिया हो तो हमें x बरावर 1 रखना है बस अपने जो हमें answer ग्याद करना है जिसको solve करना है उसमें x बरावर कितना रखना है तो देखिए अब इसकी बात करें तो यहाँ 1 की पावर 15 यहाँ 1 पॉण 1 की पावर 15 एक की घाथ 15 ठीक और एक की घाथ 15 और हम जानते हैं कि 1 की पावर कितनी भी होय नहीं क्यों नहीं हो हमें क्या मिलता है 1 ही मिलता है तो 1 प्लस 1 अपाउन 1 दैट इस 2 इसका answer कितना आ गया इसका answer आ गया 2 बस बताइए कितना time लगा आप कुछ भी time नहीं लगना है कुछ भी time नहीं लगना है अगला हमने ले लिया इसके लिए तो x की हाथ कुछ भी हो हमें तो क्या मिलना है 1 प्लस 1 दैट इस 2 मिलना है 2 हमेशा नहीं आएगा देखे यहाँ पे तो 2 हमेशा आएगा इस ताइब से अगर उसने कोश्चन क्या कर लिया उसने कह दिया कि 5 x का square 3 x प्लस 4 इसका मान गयाद कीजिए इतना दे दिया उन्हें और बोला इसका मान गयाद कीजिए हमें क्या पूट करना x के प्लस में बंद पूट करना तो 5 x 5, 3 x 3, 4 x 4 5 और 4 दो जोड दे 5, 4, 9, 9, 9, 9, 9, 10 12, 11, 12 बस इतना ही calculation आपको करना है इतना ही calculation करना और answer निकान ला है बताए कुछ time लगे बिलकुल भी time नहीं लगेगा आप 5 second के अंदर calculation कर सकते यहीं पे हमको देख गया 2 मतलब यहां एक रखना एक और एक दो answer एक और एक दो answer 5, 3, 8, 10, 12 answer time लग रहा है नहीं लग रहा है कुछ भी आप कोई भी साइच्छा ले लीजे यहां पे यहां कोई भी पावर ले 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 कुछ भी पावर ले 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 कोई matter नहीं करता कुछ भी problem नहीं हम directly यहां कुछ मैंने बोल दिया 2x का square 4x प्लस यह फ्राइस लग दे चलो एक्स की power 99 बना पॉन एक्स की power 9 से 99 प्लस फॉर इसका answer बताईए देखिए 4 तो है इतना दो पता है answer चास से ज़्यादा आएगा कितना ज़्यादा यहां कितनी घात एक की घात 99 कोई मतलब नहीं एक ही आएगा यहां घात 9 से नहीं कोई मतलब नहीं एक को answer दिख रहा 1 प्लस 1 2 4 6 हम पहिन का उप्यों किये बिना ही answer निकाल सकते ऐसे question का तो जे ट्रिक हो गई किसके लिए जब x प्लस 1 अपॉन एक्स का मान कितना दिया हो 2 दिया हो अब अगली trick इसी मैं बता दे रहूं एक और condition इसे मिल जाएगे पन को एक condition क्या रहेगी इसी में question स्टैप से भी पूछ लेते हैं यदि इस टैप से आए क्या x x प्लस 1 अपॉन x हम इसा x प्लस 1 अपॉन x के लिए बन रिक क्या मिल जाए minus 2 एक क्वाल में क्या है minus 2 हो तो हो तो फर भाई वैलू बहुत सारी लिख देंगे minus बार लिख दिया 2x 4x का square प्लस 1 अपॉन x इस तरीके से इसका मान ग्यात कीजिए या उन्हें आप सारी पूछ दिया x की घात 125 1 अपॉन x की पावर 180 इस तरीके सिंग का पूछ दिया इस तरीके से ने बोल दिया कुछ भी या फिर यहीं बोल देंगे ऐसा 99 प्लस 1 अपॉन x की पावर नहीं यहां पावर मैटर नहीं करती यहां घात से हमें कोई प्रॉब्म है कुछ भी घात दें हमें उससे कोई दिक्कत नहीं होती है तो देखिए यहां क्या दिया है x प्लस 1 अपॉन x इकल माइनस 2 हमें यह बताईए कि x का ऐसा कौन सा मान यहां पर रख दिया जाए कि हमें माइनस 2 मिल जाए यदि मैं x के प्लस में क्या रख दूं माइनस 1 x के प्लस में क्या रख दूं माइनस 1 तो माइनस 1 प्लस 1 अपॉन माइनस 1 अब यहां पर देखी ज्या Cacknow मायनस 1 और यदि आपको माइनस प्लस के कॉंसेप्ट नौ कोई कन्फूजन होता है तो आप इस i scissors पो क्लिक कीजिए इस माइनस प्लस वाले कॉंसेप्ट मैंने एक वीडियो दिया है जो बिल्कुल नैचुरल डैप का कैसे की माइनस माइनस प्लस ही क्यों होता है प्लस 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 ही क्यों होता है मतलब जोड़ते ही क्यों है और प्लस माइनस या माइनस प्लस हमेशा घटते ही क्यों है इसको मैंने वाकाइदा इसको प्रूफ करके दिखा है वैरिफाइ करके दिखा है तब इस पे हमने इन रूलों को बनाया है तो पहले मैंने वैरिफाइ किया है देन रूल दिया है तो आप उस वीडियो पे जाके इस लिंक पे क्लिक करके आप उस वी X के प्लेस में माइनस बन रख दूँ तो मुझे माइनस टू मिल जाता है बस इतना गन्ना था मतलब जब भी क्या दिया हो प्लेस टू दिया हो तो प्लेस बन रखना है माइनस टू दिया हो तो माइनस बन आप कोई भी मान हमको निकालना है देखिए जैसे पहली वाला मान माइनस बंद की पावर N N कोई सैंख्या होगी N कोई सैंख्या होगी अब यह सैंख्या जो N है यह सम भी हो सकती है और विशम भी हो सकती है यह सम सैंख्या भी हो सकती है और विशम सैंख्या Even नम्मर भी हो सकता है और और नम्मर भी हो सकता है यदि इवर नमर है तो इसका अंसर प्लस बनाएगा कोई भी घाठ ओ दो से में कि रहे के 2000 आँ हो यहाद कुछ भी ऑबहुक्छ भी हो वाँसर कि याएगा 6 एभा प्लस बन MP3 नहीं have और नमबर मुलना चाहिए तो वो हमें सांसर क्या आएगा माइनस बन यहां प्लस बन यहां माइनस बन तो ज़रा देखिए माइनस बन और यहाँ माइनस बले जोड़ जाते हैं तो माइनस 3 हो जाएगा ओर और अब इसको और जलाटी कर सकते हैं कैसे और स्पीड में क्याण सकतें देखिए यह सीखल क्या पूटक आ cz minus 1 तो यहां कितना जाएगा minus 2 यहां कितना जाएगा, देखिए power क्या है, even है तो plus 4, यहां भे minus 1, minus 3 या फिर, खटा तो जो भी करने है, तो कुल मूला का answer कितना आ गया plus k 1, इसा answer कितना आ गया plus 1, इसी पकार क्या लिखा है x की power 125, 1 upon x की power 180 तो 125 ODD और है और weten then ''one'' 80 Even है कि और वहन है जीरो इसी पर कारण लो आप कि यहां क्या even power तो प्लस बन यहां odd है तो माइनस बन यहां वन वन तो माइनस तू तो माइनस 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 Щाब जो है यहां आनसर ख्याया माइनस टू यहां देखिये दौनरप आवर क्या है और है तो owomanas-ечение समान हो संख्याय जूद जाती हैं छिवर ही रहता है जो वहां पर मायनस तो माइनस यहां पर कितनी भीख कोई भी संख्या दिया हो में कोई मतलब नहीं उससे बस यहां द्यान रखना है यह दिया है तो X के place में 1 put करना है और minus दिया है तो minus 1 put करना है minus 2 दिया है तो minus 1 put करना है बस आप बहुत ही आसानी से answer निकाल सकते हैं इस से बहतर trick नहीं हो सकती इन सवालों के लिए लेकिन conditional यह है condition इसमें क्या आएगी condition इसमें यह है कि यहाँ पे minus 2 या plus 2 होना चाहिए यह उन सवालों के लिए है तो दोस्तों आपको यह trick समझ में आई होगी बहुत ही चांदार trick है इससे हम ऐसे सवालों को बहुत जल्ली कर सकते हैं नहीं तो हम यहाँ पे logic लगाते रहते हैं और फिर वही सूतरों का प्योग करते हैं कि यदि यहाँ फस जाते हैं कि अलग अलग दिया तो क्या करें इसे कई बार इनको हम छोड़ ही देते हैं क्यों क्योंकि हमको लगता है यह बहुत time consuming है इसमें हमको होसकता है 7 अभी लग जाये और एक मिट सूपर लगा तो हम इस एक मिट में कितनी question नहीं कर सकते तो देख़ें 2 में एक मिट को मैंने 5 सेकेंड में कर्मड कर दिया इसमें आपको एक मिट लगने वाले था photos taken में कर दिया और पांस सेकंड में कर दिया तो 55 सेकंड जो आपको मिले हैं वो आपको किसी और कोस्टन को सॉल्व करने में हेल्प करेंगे तो दोस्तों आज के लिए इतना ही और भी वहत्रिंग ट्रिकों के लिए बने रहे हैं हमारे चैनल अक्षरा एजुएशन सेंटर पर और भी आपको सॉट्रिक्स पढ़नी है तो वैदिक गरत की सॉट्रिक्स चल रही है आप उनको भी चैनल में जाके उनको भी देख सकते हैं आपको बहुत ही सांदा ट्रिक लगेंगी वह और आपके लिए बहुत ही उपयोगी है और बहुत ही काम आएंगे आपको और इस तरीके से मैंने और बी ट्रिक डाली हैं अभी इस चैनल पर नय हैं और आप वीडियो देख रहे हैं तो यह बदेखने के बाद आप और भी मैंने पास्ट चुका हूं पो ट्रिक जरूर देखिय वह भी बहुत ही सांदा सांदा ट्रिक है कुछ ट्रिक तो ऐसी है कि हम देखते ही आंसर एक स और भी कॉंपेटिशन वाले वीडियो में डाल रहा हूं वो भी आप देखें टॉपिक वाइट वो भी देखें तो अभी जे ट्रिक थी इसके और इस एलजेबर से संबंदित मैंने कुछ वीडियो भी डाले हैं तो वो वीडियो भी आप देखिए तो आज के लिए इतना ही जाहिन मंदे मात्रम